एक ऐसी गाड़ी जिसे किंग ऑफ इंडियन रोड कहा जाता था, एक ऐसी गाड़ी जो कि वैसे तो ब्रिटेन ओरिजिन थी लेकिन हमेशा से ही उसे इंडियन कार कहा जाता था, जो हर हिंदुस्तानी का सपना हुआ करता था। एक ऐसी गाड़ी थी जिसमें देश का आम आदमी भी बैठता था और देश का प्रधानमंत्री भी। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं एम्बेसडर गाड़ी की। आज भले ये गाड़ी मार्केट में नहीं मिलती है, लेकिन आज भी लोग उसे एक रॉयल गाड़ी ही मानते हैं और आज भी उसे विंटेज गाड़ी के रूप में अपने शौक के लिए रखते हैं। एम्बेसडर लगभग 1958 में शुरू हुआ था। इसे हिंदुस्तान मोटर्स ने 1960 से 1970s के बीच में बाजार में लाया था और ऐसे बताया जाता है कि इस गाड़ी को ब्रिटेन के मैरिस ऑक्सफोर्ड सीरीज 3 के गाड़ी के मॉडल से प्रेरणा लेके बनाया गया था। एम्बेसडर इंडिया की पहली डीजल गाड़ी थी और ऐसी गाड़ी थी जिसका निर्माण इंडिया में ही किया गया था। उस टाइम में इसे पूरे इंडिया में एक स्टेटस सिंबल माना जाता था। ब्रिटेन में इस गाड़ी का नाम लैंड मास्टर था। उसमें हल्के फुल्के बदलाव करके इंडियन मार्केट में इसे लाया गया था और इसके काफ़ी सारे मॉडल्स और वर्जन्स भी आए थे, जिसमें mark one, mark two, mark three, mark four, Ambassador Nova, Ambassador 1800 I X Z प्रमुख मॉडल माने जाते थे। हालांकि 2014 में इसके प्रोडक्शन के कमी के कारण इसके प्रोडक्शन को बंद कर दिया गया था। 1958 में इस गाड़ी की कीमत करीबन 14,000 थी और 2014 में इसकी कीमत 5,22,000 तक की थी। 1983 में मारुति की छोटी फैमिली कार मार्केट में आई, जो कि मारुति 800 थी, जिसके मार्केट में आते ही मार्केट का हुलिया बदल गया और ऐसे ही हुंडई, होंडा जैसे कंपनीज ने इस एम्बेसडर की वैल्यू को धीरे-धीरे कम कर दिया। लेकिन दोस्तों, इंदिरा गांधी से लेके इंद्र कुमार गुजराल, पीवी नरसिम्हा राव से लेके अटल बिहारी वाजपेयी तक सभी ने अपने प्रधानमंत्री के कार्यकाल में इसी एम्बेसडर गाड़ी से ही हर रास्ता नापा है। फिर वाजपेयी जी के टाइम में बी एम डब्ल्यू सेवन आया, तब से ये गाड़ी लोक कल्याण मार्ग में सजने लगी। 2014 में बिरला ग्रुप ने एम्बेसडर ब्रांड को फ्रांस कंपनी के पूजो को 80 सीआर में बेच दिया। Global automotive programme top gear 2013 में एम्बेसडर को बेस्ट टैक्सी भी डिक्लेयर किया गया था। तो कुछ ये थी दोस्तों एम्बेसडर की कहानी, जो लोगों के दिलों में आज भी राज करती है। I hope दोस्तों आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उसके साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आप आने वाले नए वीडियो के साथ अपडेटेड रहें। धन्यवाद।